जब भी ईसाई परिवार में खाना बनती है तो उन्होंने बताया गया है कि एक मुट्ठी चावल प्रभु यीशु जी के नाम से अब बोरी में डाल दे। जहाँ जहाँ हिंदू कटा वो देश बटा।
कैसे हैं मेरे प्रिय भाई और बहनों, आप सभी को मेरे ओर से जय यीशु। आज छत्तीसगढ़ के एक भाजपा युवा नेता ने एक न्यूज़ चैनल के जरिए वो ईसाई लोगों का जो चर्च में दान दक्षिणा देते हैं उसको लेकर वो यह कहता है कि जितना जल्दी हो सके ईसाई लोगों का जो दान दक्षिणा चर्च में देते हैं उसको सरकार तुरंत बंद कर देना चाहिए। चलिए दोस्तों, हम लोग सबसे पहले उसका छोटा सा वीडियो क्लिप को देखते हैं कि इस भाजपा युवा नेता ने क्यों ऐसा कहता है ईसाई लोगों का जो दान दक्षिणा को लेकर।
हमारे देश में ये डेढ़ सौ वर्ष से ईसाई मिशनरी सक्रिय हैं। जब भी ईसाई परिवार में खाना बनती है तो उन्होंने बताया गया है कि एक मुट्ठी चावल प्रभु यीशु जी के नाम से अब बोरी में डाल दे। जहाँ जहाँ हिंदू कटा वो देश बटा। नहीं तो छत्तीसगढ़ की पावन धरा को नागालैंड मिजोरम बनने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। जब भी हमें देश में ईसाई मतांतरण का ख्याल आता है तो सबसे पहले हमें ख्याल आता है कि ये फंड कहाँ से जुटाते हैं। हमें ख्याल आता है कि ये विदेशी फंड जुगाड़ कर रहे हैं। हमारे देश में ये डेढ़ सौ वर्ष से ईसाई मिशनरी सक्रिय हैं। इन्होंने डेढ़ सौ वर्षों के बाद इन्होंने फंड जुटाने का मैकेनिज्म भी बदल रखा है। मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको बता रहा हूँ कि सांवर बाहर के एक गांव में ईसाई पादरियों ने चंगई सभा का आयोजन किया था। उस चंगई सभा को हमारी टीम ने जब पकड़ा, जब उनसे पूछताछ की गई कि आपको विदेशी फंडिंग मिलती है, तो उन्होंने बताया कि अब हम लोग विदेशी फंडिंग में नहीं रहते हैं, अब हम लोग लोकल मैकेनिज्म तैयार कर रखे हैं। तो कैसे, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि जब भी ईसाई परिवार में खाना बनती है तो उन्होंने बताया गया है कि एक मुट्ठी चावल प्रभु यीशु जी के नाम से अब बोरी में डाल दे। ये सरगुजा, बलरामपुर, जशपुर, रायगढ़ जिला में ये हो रहा है। अब जब ये चावल इकट्ठा हो जाती है तो फिर इन्हें कलेक्ट कलेक्ट करके फिर ये बाजार भाव में, बाजार में ये तीस रुपये पैंतीस रुपये में बेचते हैं और उस फंड को ये मतांतरण में काम में लगाते हैं। अब जब से एफ सी आर ए पे अमित शाह जी ने बैन किया है, कड़े कानून लाए हैं, तब से ये फंड जुटाने के लिए लोकल मैकेनिज्म को इन्होंने तैयार कर रखा है।
आप लोगों ने देखा दोस्तों छोटा सा वीडियो क्लिप को। इस भाजपा युवा नेता का कहना है कि जितना जल्द हो सके ईसाइयों का जो चर्च में दान दक्षिणाएं होता है या फिर ईसाइयों का जो चर्च में दान दक्षिणा देते हैं उसको सरकार बंद करवा देना चाहिए। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों कि इससे पहले फॉरेन कंट्री से जो फंडिंग आता था हमारे ईसाई मिशनरी लोगों के लिए, उसको भारत सरकार ने बंद कर दिया। तो इस भाजपा नेता का कहना ऐसा है कि जब सरकार ने उस फॉरेन फंडिंग व्यवस्था को बंद कर दिया, उसके बाद में ये तरीका शुरुआत हुआ है। उसके बाद में ये चर्च में जो फंडिंग देने का तरीका शुरुआत है, हुआ है, या फिर चर्च में जो दान दक्षिणा देने का तरीका शुरुआत हुआ है। अर्थात जब उधर फॉरेन फंडिंग बंद हुआ तो चर्च को चलाने वाले जो लोग हैं वो लोग इस व्यवस्था को अपनाए हैं, इस तरीका को अपनाए हैं। लेकिन मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं दोस्तों कि ये बिल्कुल गलत है। हम जितने भी ईसाई हैं शुरुआत से दान दक्षिणा देते आ रहे हैं, अर्थात ये एक तरीके से दस मांस भी कहा जाता है दोस्तों। मैं आप लोगों को क्लियरली बताऊंगा कि हम लोग दान दक्षिणा क्यों देते हैं, लेकिन इससे पहले मैं यही कहना चाहता हूं कि हमारे देश में भाजपा का सरकार आने के बाद में सबसे पहले तो ईसाई लोगों के ऊपर अत्याचार हुआ, उसके बाद में चर्चेस में अटैक हुआ, फिर अभी धर्मांतरण का झूठा आरोप लगाया जा रहा है। उसके बाद में उतना कुछ तो हो गया, लेकिन फिर भी कोई कुछ नहीं कर सका। फिर अभी इस नेता का दिमाग में ना जाने कौन सा शैतान घुस गया, फिर इसने सरकार से यह निवेदन कर दिया कि ईसाइयों का जो दान दक्षिणा होता है चर्च में, उसको तुरंत सरकार बंद कर देना चाहिए। दोस्तों, आप सभी को अच्छी तरह से जानते हैं कि सभी धर्म में सभी कोई अपना अपना हिसाब से, अपना अपना विश्वास के हिसाब से दान दक्षिणा देते हैं। आप सभी कोई अच्छी तरह से जानते हैं, कोई यदि मंदिर जाता है तो दान दक्षिणा लेके जाता है, कोई यदि मस्जिद जाता है या फिर कोई यदि गुरुद्वार या फिर कोई यदि चर्च जाता है तो दान दक्षिणा लेके जाता है। अपना अपना विश्वास के हिसाब से सभी कोई दान दक्षिणा लेके जाते हैं दोस्तों। लेकिन उनमें से बहुत सारे लोगों को यह नहीं पता होता है कि हम लोग दान दक्षिणा लेके तो जाते हैं, लेकिन दान दक्षिणा क्यों देना चाहिए, या फिर हम लोग क्यों लेके जाते हैं और मंदिरों में, मस्जिद या फिर गुरुद्वार या फिर चर्चेस में हम लोग दान दक्षिणा क्यों चढ़ाते हैं, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है दोस्तों। कोई कोई लोगों को यदि आप लोग ऐसे सवाल जवाब करोगे तो जैसे कि इस भाजपा नेता ने यह कहते हैं कि कोई एक गांव में गए थे, तो उस समय उन्होंने जब जानने के लिए प्रयास किया कि ये दान दक्षिणा क्यों दिया जाता है पास्टरों को या फिर चर्चेस में क्यों दिया जाता है, तो उस समय उन लोगों की तरफ से यह जवाब आता है कि हम जब अपना खाने के लिए जब हम चावल लगाते हैं तो उसमें से थोड़ा सा हम लोग निकाल के रखते हैं और उसको हम लोग जब चर्च जाते हैं तो उसको दान के स्वरूप में हम लेके जाते हैं और उसको हम दान के स्वरूप में हम चर्च में चढ़ा देते हैं। उनका कहना ऐसा है। उन्होंने जो समझा है अपने तरीके से अच्छा से समझाया, उनको जो सम, उन्होंने जो समझा है। लेकिन दोस्तों इस नेता को तो सिर्फ उतना ही जानना था, अर्थात उनको लगा कि वो जितना पता किया उतना ही सही है, लेकिन वो आगे और जानने के लिए प्रयास नहीं किया कि दान दक्षिणा क्यों दिया जाता है। फिर वो यह आरोप लगाने लगा कि फॉरेन फंडिंग व्यवस्था बंद हो गया, सरकार ने बंद कर दिया, तो अभी इस तरीके का दूसरा पैंतरा अपनाए हैं फंडिंग जमा करने के लिए, पैसा जमा करने के लिए, ताकि उनका जो बिजनेस है, उनका जो चर्च, उनका जो बिजनेस है वो चल सके। इस नेता का कहना ऐसा है दोस्तों। लेकिन आप सभी को ये अच्छी तरह से जानते हैं कि ये बिल्कुल गलत है। मैं आप सभी को और एक चीज़ बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि जब हमारे हिंदू भाई बहन लोगों का दुर्गा पूजा भी आता है तो उस समय वो लोग रास्ता में खड़े होके जितने भी व्हीकल्स, जितने भी गाड़ियाँ चलता है, बड़ा बड़ा गाड़ियों को, गाड़ियों से वो लोग दान दक्षिणा मांगते हैं। तो वो एक उनका एक तरीका है, उनका एक विश्वास है ताकि उनका जो दुर्गा पूजा है उसको वो लोग अच्छा से मना सके, उनका एक व्यवस्था है। लेकिन दोस्तों इस भाजपा नेता ने हमारा जो चर्च में जो दान दक्षिणा देते हैं उसके ऊपर अटैक करता है। तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को यह बता देना चाहता हूं दोस्तों कि दान दक्षिणा हम लोग क्यों देते हैं, दसमांश हम लोग क्यों देते हैं, क्या परमेश्वर को दान दक्षिणा या फिर भेंट या फिर दसमांश देना चाहिए? देखिए दोस्तों, इस संसार में जितना भी धन दौलत से लेकर फूटी कौड़ी या फिर कुछ भी चीज़ हो, सब कुछ परमेश्वर का देन है। और हम लोग अपना ज़िंदगी में जो कुछ भी कमाते हैं, पैसा कौड़ी धन दौलत से लेकर जो कुछ भी कमाते हैं, सब कुछ परमेश्वर का देन है। परमेश्वर ने हमें दिया, हमें आशीर्वाद दिया, तभी जाके हम लोग अपना ज़िंदगी में इतना कुछ चीज़ें अचीव किए। तो ये सब कुछ तो परमेश्वर का है, तो हम लोगों को क्या परमेश्वर को ये चीज़ें देना चाहिए? यदि हम लोग पुराना नियम की ओर चलेंगे तो एक ऐसा वचन है, उत्पत्ति ग्रंथ का अध्याय चौदह का बीस में यदि आप लोग पढ़ोगे तो उसमें साफ-साफ लिखा है, धन्य है सर्वोच्च ईश्वर जिसने तुम्हारे शत्रुओं को तुम्हारे अधीन कर दिया। अब्राहम ने उसे सब चीजों का दसमांश दिया। अर्थात अर्थात परमेश्वर ने अब्राहम के समय में जितने भी लोग थे, थे उस समय उनका जितना भी शत्रु थे उनको उन लोगों का अधीन में कर दिया और उनको बचाया।
इसलिए अब्राहम ने एक भेंट स्वरूप, एक दान स्वरूप उन्होंने क्या किया, सब चीजों का दसमांश दिया। अर्थात उसके पास जितना भी था सब चीजों से एक एक करके हंड्रेड परसेंट से दस परसेंट उन्होंने सब चीजों को एक एक करके दिया। उसके बाद में और एक ऐसा वचन है दोस्तों, आप लोग यदि पढ़ोगे मलाकी का, मैं आप लोगों को उस वचन को पढ़ के सुनाता हूँ, फिर आगे और थोड़ा सा मैं आप लोगों को क्लियरली बताऊंगा दसमांश या फिर दान दक्षिणा के बारे में। मलाकी का ग्रंथ अध्याय तीन का दस से बारह तक यह लिखा है, तुम पूरा दसमांश और भेंट भंडार के पास लाओ, जिससे मेरे घर में भोजन रहे। विश्वमंडल का प्रभु यह कहता है, इसमें मुझे परख लो, मैं अपने बादलों को आज्ञा दूंगा और तुम पर भरपूर वर्षा की आशीष प्रदान करूंगा। मैं तुम्हारे लिए चींटियों को भी कड़ी आज्ञा दूंगा कि वे तुम्हारी भूमि की उपज नष्ट ना करें, जिससे दाख बारियों की दाखलताएं अच्छे फल देती रहें। विश्वमंडल का प्रभु यह कहता है, सभी राष्ट्र तुमको धन्य कहेंगे, क्योंकि तुम्हारा देश एक मनोहर देश होगा। मलाकी का ग्रंथ अध्याय तीन का दस से बारह तक यदि आप लोग पढ़ेंगे दोस्तों, वहाँ पे साफ साफ लिखा है कि तुम पूरा दसमांश ले आओ, अर्थात तुम्हारे पास जितने भी धन है, दौलत है, कौड़ी है, आप जितने भी कमाए हैं, उससे पूरा दसमांश ले आओ और मेरा भंडार में रखो, फिर मेरे को परखो, अर्थात परमेश्वर को आप लोग परखो कि परमेश्वर तुमको आशीष देता है कि नहीं। देखो, तो कहने का मतलब यह है दोस्तों कि तो दोस्तों सब कुछ तो परमेश्वर का है, लेकिन ऐसा कोई तो एक जरिया होना चाहिए जिससे कि परमेश्वर ने आप लोगों को आशीष दे। और इसीलिए परमेश्वर ने यह कहता है कि आप दस मांस जितना भी आपके पास जो कुछ भी है उससे दस मांस आप मेरे भंडार में लेके आओ और मुझे परखो, मुझे परख के देखो, मैं तुम लोगों को आशीष देता हूँ कि नहीं, आशीष प्रदान करता हूँ कि नहीं, उसके बाद में पता चल जाएगा। तो इसीलिए दोस्तों हम सभी कोई ईसाई भाई बहन क्या करते हैं, दसमांश देते हैं। अर्थात हम लोगों के पास जितना भी धन दौलत है, जो कुछ भी है, उससे हम लोग अपना इच्छा के अनुसार जब हम चर्च जाते हैं, अपना इच्छा के अनुसार हम लोग दान दक्षिणाएं भेंट देते हैं। और इसका नया नियम में कहीं पर भी जिक्र नहीं किया गया है दोस्तों, लेकिन जो हम लोग जो दसमांश और भेंट ज-, जो कुछ भी हम लोग चढ़ाते हैं वो परमेश्वर का घर में सुरक्षित रहता है। जो कोई भी परमेश्वर का सेवक या फिर जो कोई भी व्यक्ति अपने को परमेश्वर के लिए दिन रात समर्पित कर देता है परमेश्वर का काम के लिए, उसके लिए यह जो दान दक्षिणा भेंट होता है उसको इस्तेमाल किया जाता है, उसको दिया जाता है दोस्तों। और इस दान दक्षिणा भेंट से परमेश्वर ने हम लोगों को भी परखते हैं, जांच करते हैं कि वो व्यक्ति के पास कितना है और वो कितना दे रहा है। वो अपना खुशी से दे रहा है या फिर वो कुड़कुड़ा के दे रहा है या फिर वो कैसे दे रहा है। आप लोग लोग देख रहे हैं, इसलिए आप लोग दान दक्षिणा मत दो, बल्कि ये अपना ज़िंदगी के लिए आपका, आपको आशीष मिलेगा। इसलिए आप लोग आपका जितने भी है उससे आपको जितना मर्जी, आपको जितना लगता है अपना खुशी से आप लोग दे सकते हैं दोस्तों। तो आज के समय में यही हो रहा है दोस्तों, जितना भी दान दक्षिणाएं हम लोग देते हैं ये परमेश्वर का सेवा के लिए जो कोई भी व्यक्ति अपने को समर्पित करता है या फिर दिन रात उस परमेश्वर का काम में लगे रहता है, मेहनत करता है, परमेश्वर का वचन को प्रचार करता है, वैसे वैसे जो परमेश्वर के सेवक लोग हैं उनके लिए ये जो भेंट दान दक्षिणाएं है इसको दिया जाता है दोस्तों। उसका काम के अनुसार, उसका दरकार के अनुसार ये सब दान दक्षिणाएं को उसको दिया जाता है दोस्तों। लेकिन इस भाजपा नेता ने जिस तरीके से आरोप लगाया है और बंद करने के लिए जो कहता है ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये हम कमाते हैं, हमारा धन दौलत है, हम लोग अपना विश्वास के अनुसार हम लोग परमेश्वर को चढ़ाते हैं, भेंट देते हैं, इसलिए हमें इससे कोई भी रोक नहीं सकता है दोस्तों। मैं चाहता हूं कि आप लोग जितना हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। सभी को फिर से एक बार जय यीशु, धन्यवाद।